हाई फेंड्स मैं परण्द्र खारी फेंड्स आज कि हमारी गें बंस अगें फिड़े वर्ल्ड चेस्ट चेंपेंशिप की डिंग लेरिन बर्सिज दोमराजु गुकेश राउंड फोर तो आप सभी लोगों को पता हुआ कि मैं फोड़ा लेट अप्लोड करता हूँ यहां डिंग लेरिन ने ओपनिंग की थी नाइट फ्री यामी रेतिक ओपनिंग के साथ यह थोड़ा सर्प्राइज बराब हो था दोमराजी गुकेश के लिए उन्होंने रिप्लाई डी 5 का करन भी कानी है दोनों के लाड़े अपने उपनिंग पर ध्यान देंगे मेरे दिमाग में आया था कि नाइट को मूव करके वो वेस्टेज उफ मूव मन है वैस्च्छल का तो थेर्टी करें बिशप आया इतनी स्क्वार पर फ्रेंड्स डिंग लेरिन का ये मूव काफी क्रिश है बिशप एक्स एफट के लिए ही जाएगा प्रेंकि बिशप आया थ्री स्क्वार पर इसी लिए था नाइट एक्स एफट हुआ दैन हुआ सी फोर नाइट डी सैवन वो नाइट वापस आया ऐसा करने के बाद एक काम तो हुआ है ब्लैक के एक मूव अट लिस्ट ने अब कहीं जाकर कैसल किया लेकिन वो जो डिले है हलका सब उससे के नुकसान होने वाला है अभी देखते हैं सी टेक्स डी फाइब एक्स डी फाइब सेंटर्र पर अने वाला होगा लेकिन वाइट अपने नाइट को बिलकुल एक ऐसी आउटकोर्स दिलाना चाहेगा जह ब्लैक उसके बाद इस सी पॉन को अराम से आगे पुश नहीं कर पाएगा जैसे ही ये बी पॉन आगे पुश हुआ था यानि लेरिन पोजिशन में अपनी ग्रिप बना रहे हैं सी सिक्स किया यहां गुकेश ने देन हुआ नाइट डी फॉर बिशप को हटाना पड़ेगा बिशप गया यहां एच सेवन स्क्वार पर देन क्विन आई बी थी स्क्वार पर नाइट इफाइव फैंट्स यहां से नाइट मुझे तो लगता नहीं कुछ ऐसा होने वाला है एफॉर खेला गया पहले रुक आया सी एट स्क्वार पर देन हुआ एफाइव एफाइव होने के बाद फ्रेंड्स अब गुकेश क्या करें देखिए जब इस तरह की गेम होती है मेरे जैसा खलाडी तो आउट ओफ आइडियास होने लगता फिर गल्तियां करनी शुरू कर देता है लेकिन फिर भी देखिए नाइट इफूर को जिस तरह से गेम पिल्कुल कोई खलाडी किसी दूसरे खलाडी को कोई भी स्कोप नही नाइट टेक्स एफोर डी टेक्स एफोर रुक लगा लो सेंटर में एक्वाली रही यहां से भी गर इस तरह से गेम आगे बढ़ती है तो यहां के लागया बी सिक्स का मूँव और बी सिक्स होने के बाद फ्रेंड्स देखिए जैसे कहते हैं छोटा सा जो भी मैं बोल रहा कोई बहुत बड़ा इश्यू होगा यहां पर गुकेश के पास एक्वल चांसिज अभी भी होंगे वो यहां सी पॉन को आगे पुछ करके पहले नाइट और उसके बाद भी दूसरे नाइट तक अटैक बनेगा बी टेक्स एफाइफ कर लिया बी टेक्स एफाइफ जाएगा अब आपकी मर्जी है आप अपना बिशब बचाओ फॉर वाइट या फिर अगले मूव में आप इस फॉक कुलने को मतलों एक्शेंज अप होने का मौका यहां पर कुल मिलाकर नहीं मिलने वाला है चलते हैं जर अगें पर तो बहुत मैं कहुंगा कि मैंटल लेव पॉन अगर यहां क्रियेट होगे अगलती से भी स्कॉर तो बड़ी दिक्कत होगी वाइट फुड़ा डिफेंसिव मोड ना जाएगा तो लेनिन ने का कि नहीं अब मैं आप पी करो जो करना एक्शेंज अगरा होगरे जो भी कुछ है आप चाड़ी पॉन आगे पुछ हो चाहरे तो यहां डीक्स फी पर बाद बिलकुल आब देखो यहां तीन पॉंट से तीन पॉन के सामने दो पॉन यानि की वुकेश ने सी फाइल या डी बी फाइल में एक पॉन को निकालने की गुणियाश तो छोड़ दिये हैं हाला कि हैं कि अब इसक्र चार पॉन है ब्लै फॉर्थ या फिफ्ट रैंक में निजर आने लगी गा बिशव आया E4 स्क्वाइर पर बिशव एक्शन आस्किन है लेकिन उससे पहले लेरिन ने अपने रुख को लिए D1 स्क्वाइर का सॉरी कुइन पर अटेक बना, कुइन को हटाना पड़ा और उसके बाद की आगए बिशव टिक्स E4, नाइट टिक्स E4 देन ऐट एक्स B6 एट एक्स B6, नाइट आया C3 स्क्वाइर पर रुख अटप गोज तु D8 रुख आक्शेन नहीं करने है नाइट टिक्स E4, नाइट आक्शेन अगर नहीं है रुख टेक्स डी एट चेक, रुख टेक्स डीएट, बीटेक्स डीएट बीटेक्स C5, फाईनली C5 स्क्वार पर एक पॉंद तो बाहर निकल के आ चुका हैं, क्या यह बहुत जाहदा इमपाटेंट बहुत जाहदा प्रॉफल्म वाला हो सकता है लेरिन के लिए, शैड देग क्यों रुक c1 पहले उसी pawn पर attack बनाया queen e5 pawn पर defense कर लिया गया then हुआ queen c2 friends यहाँ इस point पर लेखे friends यहाँ लेनिन ने अपनी queen को c2 square पर ही के लिया why not c4 या c3 देखें रुक आया d5 square पर यह important है अब गुकेश ने अपने रुक को d5 square पर लिया अगर यह queen माल लो c4 square पर गई होती तो e pawn आगे push होने के पुरे chances थे यहाँ खेला गया g3 का फ़ाइफ देन हुआ king g2 king h7 queen ic 4 square पर देन हुआ queen b6 queen b6 e4 finally खेला गया ठोड़ा material actions की बात हो गया रुक आया e5 square पर e tx f5 rook tx f5 then queen e4 square पर और क्या हुआ है फिलाब थोड़ी देर के लिए rook pin हो चुका है यानि कि अगले move में g-pon आगे push होगा और rook पर attack बनेगा क्या करें एक ही तरीका है कि किसी तरह से इस rook की pin को खत्म किया जा queen d5 queen actions आसके है या तो रुक की pin को खत्म करो अच्छा हाँ और queen ने वो तो करनी पड़ेगी देखे queen force हो लोगे ला queen tx d5 के लावर को दूसरी option है rook tx d5 friends अब यहां तीन pawns के सामने दो pawns black के आ चुके है c file का passer rook end game है एक pawns की lead भी बहुत जादा मायने ने देखती द्रॉक कराने की पूरी possibility हो नहीं है king ii f3 square पर king g6 center की तरफ king आने शुरू हो चुके है king ii e4 square पर rook से आई check king e3 खेर गोकेश ने check दी है पहले बाद तो यह हंट रहे rook ii d5 square पर फिर हुआ king e4 rook से फिर दुबारे check आई king ii e3 square पर d5 check twofold repetitions तो हो चुके है king e4 और गोकेश ने का की चले रुक d4 चाकी को निकलना कुछ नहीं है finally यहाँ दोनों करें threefold repetitions तो draw तो होगी है friends neck to neck fight चल रहे हैं चार रूंड हो चुके हैं दो दो points दो नों के लाड़ी पास है दो games draw ही हैं well friends काफी अच्छा चल रहा है टूंड है उमीद आप सभी लोग को भी जरूर पसंद आएगा पर comment suggestion आप जो बेहत दा रहेगा thank you for watching and bye for now